Now Indo Pacific में चाइना जिस तरह से अपनी गर्मी दिखा रहा है, इंडिया और indonesia दोनों ही ये चाहते हैं कि चाइना को यहाँ पर थोड़ा ठंडा किया जाए। नमस्ते, जय हिंद। Now recently Indian navy की INS Sindhukesari submarine गई है indonesia विजिट पर। नाउ ये south china sea में strategic balance of power के लिए गेम चेंजर बन सकता है, क्योंकि देखिए South China Sea natural resources से भरपूर एक बहुत ही वाइटल शिपिंग लेन है, जो कि लगातार इस रीजन में चाइना, वियतनाम, फिलीपींस और indonesia के बीच में टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स के रिगार्डिंग सोर्स ऑफ टेंशन बना हुआ है। क्योंकि देखिए चाइना लगातार बड़े एग्रेसिवली इस पूरे रीजन में अपना डोमिनेंस बढ़ाता जा रहा है, अपनी मिलिट्री बेसेस और नेवी को लगातार एक्सपैंड करता जा रहा है। और इस पूरे रीजन में जो और भी देश हैं इंक्लूडिंग indonesia, इनके लिए ये बहुत बड़ी चिंता का विषय बन चुका है, क्योंकि ये चाइना की बढ़ती हुई नेवल प्रेजेंस को अपनी सिक्योरिटी और अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा मानते हैं। और साथ में देखिए चाइना हमेशा से ही ये क्लेम करता आ रहा है कि पूरा का पूरा south china sea ही उसका है और यहाँ पर जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज पाए जाते हैं उन पर सिर्फ उसी का अधिकार है। और साथ में इन लोगों ने अपने खुद के आर्टिफिशियल आइलैंड्स भी बना रखे हैं, जिनको ये लोग अपनी मिलिट्री बेस बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ताकि इन आइलैंड्स पर बैठकर ये लोग पूरे इस रीजन को कंट्रोल कर सके। और देखिए चाइना कई सालों से जिस तरह से अपनी मिलिट्री बेसेस को इन आइलैंड्स पर रैपिडली मॉडर्नाइज करने में लगा हुआ है, आसपास के सभी देशों को इंक्लूडिंग indonesia, इनको इस बात का डर है कि कहीं कल को ऐसा ना हो कि south china sea को चाइना पूरा कब्जा ना ले और अकेला ही एक पावर ना बन जाए, जो फिर हमारे सी रूट में परेशानियां पैदा करेगा, जिससे हम दूसरे देशों के साथ व्यापार ना कर पाएँ। क्योंकि देखिए south china sea Indonesia के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी रूट है, इनकी पूरी इकोनॉमी इस रूट पे डिपेंडेंट है और इसी समुद्री रास्ते से ये लोग दूसरे देशों के साथ व्यापार करते हैं। और अगर south china sea में सारा कंट्रोल चाइना के हाथों चला गया तो indonesia की इकोनॉमी पर एक बहुत बड़ा खतरा आ जाएगा। देखिए south china sea में नेचुरल रिसोर्सेज की बात करें तो ऑयल, गैस और फिशरीज इन सब से भरपूर है, जिनको लेकर चाइना के साथ वियतनाम, फिलीपींस और indonesia जैसे देशों का लगातार कंपटीशन चलता रहता है। क्योंकि चाइना ये दावा करके बैठा हुआ है कि ये सब कुछ उसका है, जिसकी वजह से पूरे south china sea में फिशिंग राइट्स और रिसोर्स एक्सप्लोरेशन को लेकर चाइना के साथ इनकी लगातार फाइट चलती रहती है। नाउ इस पूरे south china sea में चाइना और indonesia के बीच के कॉन्फ्लिक्ट को डीपली समझते हैं। देखिए, इस इशू को समझने के लिए आपको समझना होगा चाइना के नाइन डैश लाइन के बारे में। देखिए, चाइना ने ऑलमोस्ट पूरे south china sea के अराउंड एक इमेजिनरी लाइन बनाकर उसको घेर के रखा है। इस लाइन ने ना नतुना आइलैंड्स को भी, जो indonesia का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, उसको भी अपने लाइन के अंदर घुसा लिया है। यहाँ पर आप देखो, ये रही एंटायर south china sea, ये रहा वियतनाम, ये मलेशिया, ये indonesia, ये फिलीपींस, ये ताइवान और ये चाइना। नाउ चाइना ने यहाँ पर ताइवान से लेकर फिलीपींस, indonesia और वियतनाम तक एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर दी और इसका नाम दे दिया नाइन डैश लाइन। और लाइन ड्रॉ करते वक्त इन लोगों ने स्पार्टली आइलैंड्स के साथ साथ नतुना आइलैंड्स का ये वाला हिस्सा भी अपने अंदर ले लिया, जो कि एक्चुअली indonesia की टेरिटरी में आता है। अब चाइना इस आइलैंड को अपना क्लेम करके बैठा है। इस, इसी आइलैंड को लेकर सारा कॉन्फ्लिक्ट है। अब आप कहोगे कि भाई लाइन के अंदर ले लेने से indonesia का आइलैंड जो उसकी टेरिटरी में आता है चाइना का थोड़ी ना हो गया। जी बिल्कुल ठीक। देखिए, नतुना आइलैंड्स एक बहुत ही रिच फिशिंग ग्राउंड है, जहां से जहाज़ भर भर के मछलियां पकड़ी जाती है और चाइनीज़ लगातार यहां पर शिप्स और बोट्स भेजकर इलीगली फिशिंग करते हुए इंडोनेशियन अथॉरिटीज़ के हाथों पकड़े जाते हैं। फिर इनके बोट्स को सीज कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंडोनेशियन अथॉरिटीज़ और चाइनीज़ मछुआरों के बीच में लगातार क्लैश होता रहता है। वेल, चाइना नतुना आइलैंड्स को भी अपना क्लेम करके बैठा है और इन आइलैंड्स के अराउंड फिशिंग बोट्स और कोस्ट गार्ड वेजल्स को भी जमा करके रखा है, मगर indonesia चाइना के इस क्लेम को नहीं मानता और अपनी सोवरेंटी को बचाने के लिए लगातार इन आइलैंड्स पर अपनी मिलिट्री से पेट्रोलिंग कराता है। नाउ अब सवाल ये बनता है कि south china sea में indonesia ट्रेड और सिक्योरिटी के मामले में इंडिया को एक रिलायबल पार्टनर क्यों मानता है। और बात करें अगर इंडिया की भी, तो इंडिया का south china sea में क्या इंटरेस्ट हो सकता है। देखिए, ये रहा हमारा शक्तिशाली भारत, ये रहा indonesia, ये रहा पूरा indian ocean, ये रहा नॉर्थ पैसिफिक ओशियन और ये रहा south china sea. नाउ देखिए, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि south china sea ऐसी जगह है जहां पर विभिन्न देशों के जहाज़ एक दूसरे के साथ व्यापार करने जाते हैं, जहां पर बहुत बड़ी मात्रा में तेल और गैस पाया जाता है। नाउ भारत एक रैपिडली डेवलपिंग इकोनॉमी है और एनर्जी का मेजर इंपोर्टर भी है और हमको और भी एनर्जी चाहिए to keep growing and developing.
इसलिए भारत के लिए ये ज़रूरी बन जाता है कि south china sea के रास्ते में जहाज़ों को ट्रैवल करने में और व्यापार करने में पूरी फ्रीडम मिले और यहाँ के रिसोर्सेज पे पूरा एक्सेस मिले, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो south china sea स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट जगह है जो इंडियन और पैसिफिक ओशियंस को भी जोड़ता है। यहाँ पर वियतनाम है, फिलीपींस है, indonesia है, मलेशिया है, इनको भी तो यहाँ पर फ्रीडम ऑफ नेविगेशन रहना चाहिए, है ना। बट चाइना ने तो इसको अपना पर्सनल इलाका समझकर यहाँ पर आर्टिफिशियल आइलैंड्स बना रखे हैं, सारे नेचुरल रिसोर्सेज पर अपना हक जमाने की कोशिश में है। नाउ इंडो पैसिफिक में चाइना जिस तरह से अपनी गर्मी दिखा रहा है, इंडिया और indonesia दोनों ही ये चाहते हैं कि चाइना को यहाँ पर थोड़ा ठंडा किया जाए। पूरे इंडो पैसिफिक में freedom of navigation, balance of power और रीजनल स्टेबिलिटी मेंटेन रहे, क्योंकि देखिए भारत के साथ वियतनाम, फिलीपींस और indonesia जो south china sea के एकदम क्लोज हैं, इन सबके साथ भारत की एक अच्छी फ्रेंडशिप है और ये कुछ देश चाइना की एक्टिविटीज़ को लेकर बहुत चिंता में हैं। और क्योंकि भारत इनका दोस्त है और सबकी भलाई के बारे में सोचता है, तो ये भारत के लिए भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि हम भी south china sea में अपनी एंगेजमेंट को बढ़ाएं। जिसके लिए मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि INS Sindhukesari के indonesia विजिट का सीधे तौर पर south china sea से कोई संबंध नहीं है, मगर ये south china sea में MaritimeSecurity और नेवल कोऑपरेशन को लेकर इंडिया और indonesia की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में अच्छा कंट्रीब्यूशन करेगा। देखिए INS Sindhukesari में एडवांस्ड सेंसर्स लगे हुए हैं जैसे रडार, सोनार और रेडियो सिस्टम्स। ये एंटी शिप और एंटी सबमरीन मिसाइल्स को लॉन्च करने के लिए एकदम सक्षम है। नाउ देखिए INS Sindhukesari की दहाड़ चाइना तक पहुंचेगी। अभी इस पर चाइना का भी रिएक्शन देखना बाकी है, मगर एक बात बहुत क्लियर है कि आने वाले समय में south china sea एक हॉटली कंटेस्टेड अरेना बनने वाला है। नाउ जानना चाहूँगा मैं इस पूरे इशू को लेकर आप सबके opinions. Do write your opinions in the comment section. I wish you all a very good health. जय हिंद।